कानपूर में जुम्मे की नवाज के बाद 3 जून को हुई हिंसा में कई बड़े राज खुल कर अब सामने आ रहे हैं आपको बता दे कि SIT की जाच ने चौकाने वाला खुलासा किया है कानपूर में सडक पर हुए पत्राओं का कनेक्शन सीधा पाकिस्तान से बताया जा रहा है तो वही नुपूर सर्मा की टिपड़ी को लेकर भारत के विस्व पटल पर कई दिनों से हिंसा की चिंगारी लगी हुई है जो की अब तक बुझने का नाम नहीं ले रही आपको बता देगी कानपूर में नवास के बाद हुए बवाल का कनेक्शन पाकिस्तान में बैठे आकासो दोरा बताया जा रहा है जिस वक्त कानपूर में उपद्री भीड बवाल कर रही थी उस वक्त को ख्यात हिस्ट्री सीटर अकील खिचडी अपने मुबाइल से फोन पाकिस्तान आकासो के संपर्क में था इस हिंसा के बाद हिस्ट्री सीटर अतीक फरार है आपको बता दे कि इस खुलासे के बाद S.I.T. और सक्थ हो गई है और अब इस उपद्री में पाकिस्तानी कनेक्शन खंगाल रही है कोई ऐसा बताया जा रहा है कि S.I.T. को उसका कनेक्शन बाबा बिर्यानी के मालिक मुकतार बाबा से मिल रहा है ब्यूरी रुपोर्ट आई पीर